नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की मुंबई में उद्धव ठाकरे और शरद पवार से मुलाकात के बाद बीजेपी के खिलाफ एक नए फ्रंट की वकालत तेज हो गई है। तो बीएमसी में नेता विपक्ष रवि राजा ने कहा कि बीएमसी जो काम सलाहकारों से लेती है वह अपने अधिकारियों से भी करवा सकती है। इससे हर साल सलाहकारों पर होने वाली 700-800 करोड़ रुपए के खर्च में काफी कमी की जा सकती है। वहीं राज्य के पुलिस महानिदेशक पद छोड़ने के बाद आईपीएस अधिकारी संजय पांडे ने सोशल मीडिया के जरिए बयान जारी कर दिया है कि उनकी ईमानदारी पर शक किया गया था, जिसके चलते उनके लिए डीजीपी के तौर पर काम करना असंभव हो गया था। इसी बीच शिवसेना और भाजपा के बीच कटुता इस कदर बढ़ गई है कि अब गाली गलौज का इस्तेमाल शुरू हो गया है। संजय राउत ने सोमैया के खिलाफ चार बार आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया है। उधर maharashtra विधान परिषद के सभापति रामराजे नाइक निंबालकर ने राज्य सरकार से उम्मीदवारों के चुनाव लड़ने के लिए पौधारोपण अनिवार्य करने की शर्त का एक प्रस्ताव राज्य मंत्रिमंडल में मंजूर करने का आग्रह किया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की सक्रियता से तीसरे मोर्चे की सुगबुगाहट तेज हो गई है। गत दिनों केसीआर ने मुंबई में उद्धव ठाकरे और शरद पवार से मुलाकात की थी। इस मुलाकात को भी बीजेपी के खिलाफ एक नए फ्रंट को बनाने की बात से जोड़कर देखा जा रहा है। maharashtra के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि केसीआर के पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आई थी। उन्होंने भी मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और शरद पवार से मुलाकात की थी। देश में बीजेपी का विकल्प बनाने की तैयारियां शुरू हो चुकी है। शरद पवार ने बार-बार ये कहा है कि देश में बीजेपी अगर बीजेपी दलों का एक व्यापक मोर्चा बने जिसमें कांग्रेस पार्टी भी शामिल हो, ताकि साल 2024 में लोकसभा चुनाव के पहले जनता के सामने बीजेपी का एक मजबूत विकल्प रखा जा सके। मुझे लगता है कि अब उस प्रक्रिया की शुरुआत हो चुकी है। चुनाव आते आते देश में एक मजबूत मोर्चा बन जाएगा जो अगले चुनाव में बीजेपी को केंद्र की सत्ता से बेदखल करेगा। बता दें कि रविवार को तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर ने उद्धव ठाकरे और शरद पवार से मुलाकात की थी। संजय राउत ने भी बताया कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और केसीआर के बीच में वर्षा बंगले पर तकरीबन साढ़े चार घंटे तक बातचीत चली। इस दौरान राजनीतिक विकास और देश के मौजूदा हालात से जुड़े मुद्दों पर चर्चा हुई। काफी संघर्षों के बाद केसीआर आज इस मुकाम तक पहुंचे हैं। उनमें वो क्षमता है कि वे लोगों को अपने साथ लेकर चल सकते हैं।
बीएमसी में नेता विपक्ष रवि राजा ने कहा कि बीएमसी जो काम सलाहकारों से लेती है वह अपने अधिकारियों से भी करवा सकती है। बीएमसी में इतने सक्षम अधिकारी है कि वह प्राइवेट कंपनियों के सलाहकार से बेहतर काम कर सकते हैं। इसमें बीएमसी के सलाहकारों पर खर्च होने वाली रकम आधी हो जाएगी, क्योंकि बीएमसी हर साल सलाहकारों पर 700-800 करोड़ रुपए खर्च करती है। उन्होंने कहा कि बीएमसी यदि किसी प्रोजेक्ट के लिए सलाहकार नियुक्त करती है तो उसकी जिम्मेदारी भी तय करनी चाहिए। यदि प्रोजेक्ट की गुणवत्ता में कमी आई, कोई अड़चन आई या दुर्घटना हुई तो उसके लिए सलाहकार को दोषी ठहराने की व्यवस्था होनी चाहिए, तभी सलाहकार नियुक्त करने का कोई फायदा होगा, वरना ये पैसों की बर्बादी है। बता दें कि बीएमसी आश्रय योजना, मजदूरों के लिए पुनर्वसन प्रोजेक्ट व अन्य पुनर्वसन योजनाओं के लिए सलाहकार नियुक्त कर रही है, जिस पर करीब 250 करोड़ रुपए खर्च कर रही है। बता दें कि पिछले वर्ष बीएमसी ने दक्षिण मुंबई में दो पुनर्वसन प्रोजेक्ट शुरू करने की मंजूरी दी थी। इसमें फोर्ट पर राजवाड़कर स्ट्रीट, पल्टन रोड और वालपाखड़ी में 1016 घर बनाकर पुनर्वसन करने की योजना है। इस पर 434 करोड़ रुपए बीएमसी खर्च करेगी। इसी तरह डोंगरी में जेल रोड, डी वार्ड में पीजी सोलंकी रोड, भायखला में सिद्धार्थनगर व टैंक पाखड़ी परिसर में घर बनाए जाने हैं। इन दोनों प्रोजेक्ट्स के लिए सलाहकार नियुक्त करने के लिए टेंडर मंगाए हैं, जिस पर 60 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। राज्य के पुलिस महानिदेशक पद छोड़ने के बाद आईपीएस अधिकारी संजय पांडे ने सोशल मीडिया के जरिए बयान जारी कर कहा है कि उनकी ईमानदारी पर शक किया गया था, जिसके चलते उनके लिए डीजीपी के तौर पर काम करना असंभव हो गया था। फेसबुक पोस्ट में पांडे ने लिखा कि मैं पद को छोड़ते हुए बताना चाहता हूं कि न तो डीजीपी के रूप में अतिरिक्त प्रभार लेने के लिए तरस रहा था और न ही जिम्मेदारी दिए जाने के बाद मैं विचलित हुआ। उन्होंने लिखा कि वे बिना पछतावे के पद छोड़ रहे हैं। पांडे ने ट्वीट कर लिखा कि मुंबई उच्च न्यायालय में कानूनी बहस के दौरान मेरी ईमानदारी पर हमला करने वाली निराधार टिप्पणी की गई थी, जिसके चलते डीजीपी के तौर पर काम करना मेरे लिए असंभव हो गया था। पुलिस महानिदेशक का पद उन जिम्मेदारियों में से एक है जिसके लिए जेब में त्याग पत्र तैयार रखना होता है। जब मुझे डीजीपी का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया तो मैं लंबे करियर के अंत तक की दिशा में बढ़ गया और अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन किया। अब मैंने बिना किसी पछतावे के अतिरिक्त प्रभार छोड़ दिया है। पांडे के मुताबिक 10 महीनों के दौरान उन्हें दीर्घकालिक नीति परिवर्तन में योगदान का मौका मिला। पांडे के मुताबिक मजबूत रीढ़ की हड्डी वाले पुलिसकर्मियों को करियर के दौरान विवादास्पद मोड़ों का सामना करना पड़ता है, जो शासन की खास बात है। शिवसेना और भाजपा के बीच इतनी ज्यादा कटुता बढ़ गई है कि अब गाली गलौज का इस्तेमाल शुरू हो गया है। हाल ही में शिवसेना सांसद संजय राउत भाजपा के पूर्व सांसद किरीट सोमैया पर टिप्पणी करते हुए बिफर पड़े। राउत ने सोमैया के खिलाफ चार बार आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया है। दरअसल सोमैया ने कटाक्ष करते हुए कहा था कि क्या मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव से मिलने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से अनुमति ली है। सोमैया की टिप्पणी से नाराज राउत ने पूछा कि ये बात किसने कही है।
फिर राउत ने सोमैया के खिलाफ आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल करते हुए कहा कि ऐसे लोग इस देश में बहुत है। ऐसे लोगों के बारे में शिवसेना और मुझसे सवाल जवाब करना मीडिया को शोभा नहीं देता। देश की राजनीति में 2024 के बाद ऐसे लोग नहीं बचेंगे। देश में साफ सुथरी और पारदर्शी राजनीति होगी। फिर राउत ने कहा कि उद्धव और राव के बीच मुलाकात पर सोमैया इस तरह से टिप्पणी कर रहे हैं, यह maharashtra के मुख्यमंत्री ठाकरे और मराठी भाषियों का अपमान है। टिप्पणी करने वाले सोमैया को केंद्र सरकार सुरक्षा देती है। पलटवार करते हुए सोमैया ने कहा कि राउत हर दिन मुझे और मेरे परिवार को गाली दे रहे हैं। उन्हें एक ही बार में शब्दकोश में देखकर पूरी गाली दे देनी चाहिए, पर वे चाहे जितनी गाली दे, मुख्यमंत्री मुझे जेल भेज दे तो भी मैं शिवसेना के भ्रष्टाचार को उजागर करता रहूंगा। maharashtra विधान परिषद के सभापति रामराजे नाइक निम्बालकर ने राज्य सरकार से उम्मीदवारों के चुनाव लड़ने के लिए पौधारोपण अनिवार्य करने की शर्त का एक प्रस्ताव राज्य मंत्रिमंडल में मंजूर करने का आग्रह किया है। सभापति ने कहा कि सरकार एक तंत्र विकसित करे जिससे पौधारोपण करने वाले उम्मीदवार ही चुनाव लड़ सके। दरअसल रविवार को सातारा में ग्लोबल वार्मिंग ग्लोबल वार्निंग विषय पर सम्मेलन आयोजित हुआ। इस मौके पर प्रदेश के पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे मौजूद थे। कार्यक्रम में सभापति ने आदित्य से कहा कि आप राज्य मंत्रिमंडल में पर्यावरण विभाग की ओर से चुनाव लड़ने के लिए पौधारोपण अनिवार्य करने का प्रस्ताव मंजूर कराए। सभापति ने कहा कि दो से अधिक संतान होने पर स्थानीय निकायों में चुनाव नहीं लड़ने का प्रावधान है। घर में शौचालय न होने पर उम्मीदवार स्थानीय निकाय का चुनाव नहीं लड़ सकते। इसी तरह पौधारोपण के बिना उम्मीदवारों के चुनाव न लड़ सकने के बारे में एक तंत्र विकसित किया जाना चाहिए। सभापति ने कहा कि सभी दलों को मिलकर तय करना चाहिए कि वैश्विक तापमान से जुड़े बुनियादी सवालों के जवाब देने वाले उम्मीदवारों को ही चुनाव में टिकट दिया जाएगा। इसे लेकर अब राजनीतिक गलियारों में कई तरह की बातें हो रही है। कोई इसे गंभीर मसला मान रहा है तो कोई मजाक बनाकर उड़ा रहा है।
कर्नाटक के शिवमोगा में एक 23 साल के युवक की हत्या कर दी गई। इसके बाद यहाँ तनाव की स्थिति बनी हुई है और धारा 144 भी लागू है। इसे हिजाब विवाद से जोड़कर देखा जा रहा है। तो संगठित क्षेत्र के पंद्रह हजार रुपए से अधिक का मूल वेतन पाने वाले तथा कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पचानवे यानी ईपीएस पचानवे के तहत अनिवार्य रूप से नहीं आने वाले कर्मचारियों के लिए एक नई पेंशन योजना लाने पर विचार कर रही है। वहीं केंद्रीय बोर्डों व राज्य बोर्डों द्वारा दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं का परंपरागत ऑफलाइन मोड में आयोजन को चुनौती देने वाली जनहित याचिका पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश न्यायमूर्ति ए एम खनविलकर की अगुवाई वाली खंडपीठ करेगी। इसी बीच अच्छी खबर यह है कि कोलकाता स्थित देश के जाने माने सरकारी न्यूरो अस्पताल बांगुर इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोलॉजी के डॉक्टर यहां इलाजरत लड़कियों की शादी के लिए गारंटर बन रहे हैं। उधर चारा घोटाले मामले में सीबीआई कोर्ट ने लालू प्रसाद यादव को पांच साल की सजा सुनाई है। ये सजा डोरंडा ट्रेजरी केस मामले में लालू प्रसाद को मिली है। तो देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
हिजाब को लेकर शुरू हुआ विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब स्थिति हिंसा तक पहुंच गई है। कर्नाटक के शिवमोगा में एक 23 साल के युवक की हत्या कर दी गई। इसके बाद यहाँ तनाव की स्थिति बनी हुई है और धारा 144 लागू है। जानकारी के मुताबिक युवक का नाम हर्ष था और वह बजरंग दल का कार्यकर्ता था।
राज्य के गृह मंत्री अरागा जनेन्द्र ने जिले के स्कूल एवं कॉलेजों को अगले दो दिनों के लिए बंद करने का आदेश दिया है। उन्होंने कहा कि चार से पांच युवकों ने हर्ष की हत्या की है। अब तक इस घटना के पीछे किसी संगठन का नाम सामने नहीं आया है। हालांकि कुछ लोगों ने इस घटना के विरोध में प्रदर्शन किया। जिले के सीगेहट्टी इलाकों में कई लोगों ने कुछ वाहनों में आग लगा दी। इस घटना ने हिजाब विवाद से पहले ही बड़े राज्य के राजनीतिक पारे को और चढ़ा दिया है। पुलिस हिजाब विवाद से इस मामले को जोड़कर इसलिए देख रही है क्योंकि युवक ने कुछ दिन पहले ही फेसबुक पर इससे संबंधित एक पोस्ट लिखी थी। इस पोस्ट में उसने हिजाब का विरोध किया था और भगवा गमछे का समर्थन किया था। हालांकि पुलिस ने इस मामले में कोई बयान नहीं दिया है। बता दें कि कर्नाटक के उडुपी के कॉलेज से शुरू हुआ विवाद अब अंतर्राष्ट्रीय आकार ले चुका है। वहीं कर्नाटक के कोपा में स्कॉरी स्कूल में छात्रों ने भगवा गमछा लेकर हिजाब का विरोध किया था। बताया गया कि स्कूल प्रशासन ने ही भगवा पहनने की अनुमति दी थी। संगठित क्षेत्र के पंद्रह हजार रुपए से अधिक का मूल वेतन पाने वाले तथा कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पचानवे यानी ईपीएस पचानवे के तहत अनिवार्य रूप से नहीं आने वाले कर्मचारियों के लिए नई पेंशन योजना लाने पर विचार कर रहा है। सूत्रों के मुताबिक पीएफओ के सदस्यों ने ऊंचे योगदान पर अधिक पेंशन की मांग की है। इस प्रकार उन लोगों के लिए एक नया पेंशन उत्पाद या योजना लाने के लिए सक्रिय रूप से विचार किया जा रहा है, जिनका मासिक मूल वेतन पंद्रह हजार रुपए से अधिक है। सूत्रों के अनुसार इस नए पेंशन उत्पाद पर प्रस्ताव 11 और 12 मार्च को गुवाहाटी में ईपीएफओ के निर्णय लेने वाले शीर्ष निकाय केंद्रीय न्यासी बोर्ड की बैठक में आ सकता है। बैठक के दौरान सीबीटी की ओर से नवंबर 2021 में पेंशन संबंधी मुद्दों पर गठित एक उपसमिति भी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी। सूत्रों ने बताया कि ऐसे ईपीएफओ अंशधारक हैं जिन्हें पंद्रह हजार रुपए से अधिक का मासिक मूल वेतन मिल रहा है, लेकिन वे ईपीएस पचानवे के तहत आठ दशमलव तैंतीस प्रतिशत की कम दर से ही योगदान कर पाते हैं। इस तरह उन्हें कम पेंशन मिलती है। ईपीएफओ ने 2014 में मासिक पेंशन योग्य मूल वेतन को पंद्रह हजार रुपए तक सीमित करने के लिए योजना में संशोधन किया था। पंद्रह हजार रुपए की सीमा केवल सेवा में शामिल होने के समय लागू होती है। संगठित क्षेत्र में वेतन संशोधन और मूल्य वृद्धि की वजह से इसे 1 सितंबर 2014 से 6,500 रुपए से ऊपर संशोधित किया गया था। केंद्रीय बोर्डों व राज्य बोर्डों द्वारा दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं का परंपरागत ऑफलाइन मोड में आयोजन को चुनौती देने वाली जनहित याचिका पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश न्यायमूर्ति एम खानविलकर की अगुवाई वाली खंडपीठ करेगी। देश भर के पंद्रह राज्यों के छात्रों द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में महामारी के बीच ऑफलाइन परीक्षाओं के आयोजन के विरुद्ध दायर किए गए पीआईएल को लेकर भारत के मुख्य न्यायाधीश के न्यायमूर्ति एन वी रमन्ना की अध्यक्षता वाली खंडपीठ द्वारा आज 21 फरवरी 2022 को मामले की दूसरी खंडपीठ के समक्ष सुनवाई का आदेश दिया गया। बता दें कि सीबीएसई के सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी, सीआईएससी की आईसीएसई और आईसीए विभिन्न राज्यों की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट कक्षाओं के लिए बोर्ड परीक्षाओं का आयोजन ऑफलाइन मोड में यानी परीक्षा केंद्र पर किया जाना है। स्टूडेंट्स और पेरेंट्स इन परीक्षाओं का ऑफलाइन मोड में आयोजन कर विरोध कर रहे हैं। छात्रों और पेरेंट्स का कहना है कि जब महामारी के चलते स्टूडेंट्स की पढ़ाई ऑनलाइन मोड में पूरी की जा रही है तो परीक्षाओं का आयोजन भी ऑफलाइन मोड में क्यों हो रहा है।
ऐसे में पंद्रह राज्यों के छात्रों द्वारा सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है, जिसमें छात्रों ने शीर्ष अदालत से गुहार लगाई है कि सीबीएसई, सीआईएससी समेत राज्यों के बोर्ड को निर्देश दे कि एग्जाम ऑफलाइन मोड में न हो और इवैल्यूएशन इंटरनल असेसमेंट के आधार पर हो। कोलकाता स्थित देश के जाने माने सरकारी न्यूरो अस्पताल बांगुर इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोलॉजी के डॉक्टर यहां इलाजरत लड़कियों की शादी के लिए गारंटर बन रहे हैं। वरिष्ठ डॉक्टर डॉक्टर गौतम गंगोपाध्याय ने बताया कि मिर्गी से पीड़ित लड़कियों के स्वजन कई बार बातचीत के दौरान यहां इलाजरत अपनी लड़कियों की शादी में आड़े रही बीमारी को लेकर चर्चा करते हैं। इसके बाद डॉक्टरों ने तय किया कि क्यों न वर पक्ष को समझाकर शादी के लिए राजी कराया जाए। अब तक अट्ठासी लड़कियों के विवाह के लिए वर पक्ष को समझाकर राजी कराया गया है। वर पक्ष को विश्वास दिलाया गया है कि समय पर दवा लेने से भविष्य में कोई परेशानी नहीं होगी। अगर कोई समस्या होगी तो इसकी जिम्मेदारी डॉक्टर की होगी। उन्होंने कई बार वर पक्ष को ये भी बताया कि उनकी लड़की को भी मिर्गी की समस्या है, लेकिन वह अपनी बीमारी से उबर रही है। अगर मधुमेह, रक्तचाप की समस्या होने पर शादी में कोई दिक्कत नहीं है तो मिर्गी को लेकर इतनी दुविधा क्यों? उन्होंने कहा कि ये पहल देश के अन्य अस्पतालों के डॉक्टर भी कर सकते हैं, जिससे लाखों लड़कियों की जिंदगी संवर जाएगी। गौरतलब है कि देश में मिर्गी के मरीजों की संख्या करीब एक करोड़ बीस लाख है। डॉक्टरों का दावा है कि सत्तर प्रतिशत मामलों में मिर्गी को नियंत्रित किया जा सकता है, लेकिन चिंताजनक बात यह है कि ग्रामीण इलाकों में आज भी मिर्गी के इलाज के लिए झाड़ फूंक का सहारा लिया जाता है। इस बीमारी के प्रति जागरूकता फैलाना जरूरी है। चारा घोटाला मामले में सीबीआई कोर्ट ने लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की सजा सुनाई है। ये सजा डोरंडा ट्रेजरी केस मामले में लालू प्रसाद को मिली है। इसके साथ ही लालू प्रसाद यादव पर साठ लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। बता दें कि इस मामले में लालू के साथ पचहत्तर आरोपियों को पंद्रह फरवरी को दोषी करार दिया गया था और चौबीस को रिहा कर दिया गया था। इनमें से छत्तीस को तीन तीन साल की सजा मुकर्रर की जा चुकी है। वहीं बाकी दोषियों को आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सजा सुनाई जा रही है। इस घोटाले में कई चौंकाने वाले मामले सामने आए हैं, जिसमें पशुओं को फर्जी रूप से स्कूटर और मोटरसाइकिल पर ढोने की कहानी शामिल है। मामला उन्नीस सौ नब्बे बयानबे के बीच का है। अफसरों और नेताओं ने फर्जीवाड़ा की नई कहानी ही लिख दी है। फर्जीवाड़ा कर बताया गया है कि चार सौ सांड को हरियाणा और दिल्ली से स्कूटर और मोटरसाइकिल पर रांची तक ढोया गया। यानी घोटाले में जिस गाड़ी नंबर को विभाग ने पशु को लाने के लिए दर्शाया था, वे मोटरसाइकिल और स्कूटर के नंबर निकले। सीबीआई ने जांच में पाया कि कई टन पशु चारा, पीली मकई, बादाम, खल्ली, नमक आदि ढोने के लिए स्कूटर, मोटरसाइकिल और मोपेड का नंबर दिया गया था। जांच में सामने आया कि उन्नीस सौ नब्बे बयानबे के दौरान दो लाख पैंतीस हजार में पचास सांड, चौदह लाख चार हजार से अधिक में एक सौ तिरसठ सांड और पैंसठ बछिया खरीदे गए थे। इस मामले में बिहार के एक और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा समेत राज्य के कई मंत्री गिरफ्तार किए गए थे।
अमेरिकी खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट में कहा गया है कि रूस ने अपनी सेना को युद्ध के लिए आगे बढ़ने का आदेश दे दिया है। इसी बीच रूस ने अपने सैन्य अभ्यास को बढ़ा दिया है, जो कि कल ही समाप्त होने वाला था।
उधर भारत ने वनडे के बाद अब टी ट्वेंटी सीरीज में भी वेस्टइंडीज का सफाया कर दिया है। तीन मैचों की वनडे सीरीज में तीन बाय शून्य से क्लीन स्वीप करने के बाद टीम इंडिया ने टी ट्वेंटी सीरीज में भी कैरेबियाई टीम का सुपड़ा साफ कर दिया है। तो सिंगापुर के निवेशकों को पिछले तीन वर्षों में किसी अन्य धोखाधड़ी की तुलना में फर्जी निवेश योजनाओं में सबसे अधिक नुकसान हुआ है। विशेष रूप से वे चीनी मूल के पिग बुचरिंग क्रिप्टो करेंसी घोटाले का सबसे बड़ा शिकार बने हैं। वही खबर ये भी है कि पाकिस्तान में एक से तीन मार्च के बीच आयोजित होने वाली स्थायी सिंधु आयोग की सालाना बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल भी शामिल होगा। इसके अलावा उत्तर पश्चिमी खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में हुई झड़प में सुरक्षा बलों ने पांच आतंकवादियों को मार गिराया है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
पूर्वी यूक्रेन में रूसी समर्थित अलगाववादी के कब्जे वाले शहर डोनेटस्क में धमाके की आवाज सुनी गई है। ये खबर ऐसे समय सामने आई है जब अमेरिकी खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट में कहा गया है कि रूस ने अपनी सेना को युद्ध के लिए आगे बढ़ने का आदेश दे दिया है। हालांकि व्हाइट हाउस और पेंटागन ने इस बात पर मोहर नहीं लगाई है। मालूम हो कि रूस ने यूक्रेन की उत्तरी सीमा से सैनिकों को वापस लेने की मांग को रद्द कर दिया है और अपने सैन्य अभ्यास को बढ़ा दिया है, जो कि कल ही समाप्त होने वाला था। यूक्रेन के पड़ोसी देश बेलारूस में करीब बीस हजार सैनिकों को तैनात किया गया है। फिलहाल टैंक, युद्धक विमानों, तोपखाने आदि के साथ करीब एक लाख पचास हजार रूसी सैनिक यूक्रेन की सीमाओं के बाहर तैनात है। यूक्रेन की सीमा पर रूसी सैनिकों की मौजूदगी से चिंता बढ़ी हुई है। आशंका जताई जा रही है कि उनका इस्तेमाल यूक्रेन की राजधानी कीव पर हमला करने के लिए किया जा सकता है, जो तीन घंटे से भी कम की दूरी पर स्थित है। सीमा पर बढ़ती हिंसा के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से संकट के समाधान की मांग की है। जेलेंस्की ने म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन में कहा कि मुझे नहीं पता कि रूसी संघ के राष्ट्रपति क्या चाहते हैं, इसलिए मैं एक बैठक का प्रस्ताव कर रहा हूं। यूक्रेन शांतिपूर्ण समाधान के लिए केवल कूटनीतिक रास्ते पर ही चलता रहेगा। भारत ने वनडे के बाद अब टी ट्वेंटी सीरीज में भी वेस्टइंडीज का सफाया कर दिया है। तीनों मैचों की वनडे सीरीज में तीन बाय शून्य से क्लीन स्वीप करने के बाद टीम इंडिया ने टी ट्वेंटी सीरीज में भी कैरेबियाई टीम का सुपड़ा साफ कर दिया है। विंडीज टीम ने इस बार भारत के दौरे पर एक मैच भी अपने नाम नहीं कर पाई, लेकिन टीम ने एक शर्मनाक वर्ल्ड रिकॉर्ड जरूर अपने नाम कर लिया है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में वेस्टइंडीज की ये तिरासीवीं हार है और अब सबसे ज्यादा मैच हारने वाली टीम बन गई है। दो बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने वाली वेस्टइंडीज के लिए ये एक बहुत बड़ा झटका है। वेस्टइंडीज से पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा मैच हारने का शर्मनाक रिकॉर्ड श्रीलंका के नाम था। विंडीज से पहले श्रीलंका बयासी टी ट्वेंटी मैच हार चुका था। टीमों की इन हार में सुपर ओवर में मिली हार भी शामिल है। श्रीलंका के बाद बांग्लादेश तीसरी ऐसी टीम है जिससे सतासी मैच हारे हैं। इस लिस्ट में न्यूजीलैंड का नाम भी शामिल है, जिसके नाम छियात्तर टी ट्वेंटी हार दर्ज है। भारत ने रविवार को ईडन गार्डन स्टेडियम में तीसरे मैच में वेस्टइंडीज को सत्रह रन से हराकर उसके खिलाफ लगातार चौथी टी ट्वेंटी सीरीज जीत ली है। भारत ने इससे पहले दो हज़ार उन्नीस में वेस्टइंडीज को दो बाय एक और तीन बाय शून्य से, जबकि दो हज़ार अठारह में तीन बाय शून्य से हराया था।
सिंगापुर के निवेशकों को पिछले तीन वर्षों में किसी अन्य धोखाधड़ी की तुलना में फर्जी निवेश योजनाओं में सबसे अधिक नुकसान हुआ है। विशेष रूप से वे चीनी मूल के पीक बुचरिंग क्रिप्टो करेंसी घोटाले का सबसे बड़ा शिकार बने हैं। निवेशकों को पिछले साल इस तरह की योजनाओं से उन्नीस दशमलव शून्य नौ करोड़ सिंगापुर डॉलर का नुकसान हुआ है। ये आंकड़ा 2019 के तीन दशमलव उनहत्तर करोड़ डॉलर का पांच गुना से अधिक है। एक रिपोर्ट के अनुसार इस तरह की धोखेबाजी को अंजाम देने वाले निवेशकों से ऐसी योजनाओं में निवेश करने का आग्रह करने से पहले उनके साथ रिश्ता बनाने में महीनों लगाते हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि सिंगापुर में हाल ही में पिग बुचरिंग घोटाला सामने आया है। सिंगापुर पुलिस के मुताबिक पीड़ितों के निवेश की राशि को चीन और हांगकांग के बैंकों में हस्तांतरित किया जाता है। इसके बाद पीड़ितों को मुनाफा वसूलने के लिए प्रशासनिक शुल्क, सुरक्षा शुल्क और करों का भुगतान करने के लिए भी कहा जाता है। पुलिस के मुताबिक कई मामलों में पीड़ितों को शुरुआती चरण में लाभ होता है। इससे उन्हें निवेश के वैध और आकर्षक होने का भरोसा हो जाता है। एक बार बड़ी राशि निवेशक के खाते में जमा होने के बाद जालसाज संपर्क से बाहर हो जाते हैं। बता दें कि जैसे जैसे यूरोप और अमेरिका में जनसांख्यिकी का विस्तार हुआ, क्रिप्टो करेंसी निवेश की बढ़ती लोकप्रियता के साथ साथ घोटाले की रणनीति विकसित हुई। पाकिस्तान में एक से तीन मार्च के बीच आयोजित होने वाली स्थायी सिंधु आयोग की सालाना बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल भी शामिल होगा। जल शक्ति मंत्रालय के एक अधिकारी ने कहा कि दोनों देशों के बीच सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर के बाद पहली बार तीन महिला अधिकारी भी भारतीय प्रतिनिधिमंडल का हिस्सा होगी, जो बैठक के दौरान विभिन्न मुद्दों पर भारतीय आयुक्त को सलाह देगी। पिछले साल पाकिस्तान के सिंधु जल आयुक्त के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल सालाना बैठक के लिए भारत आया था। भारत के सिंधु जल आयुक्त प्रदीप कुमार सक्सेना ने कहा कि स्थायी सिंधु आयोग की वार्षिक बैठक पाकिस्तान के इस्लामाबाद में एक से तीन मार्च 2022 के बीच होगी। प्रतिनिधिमंडल में केंद्रीय जल आयोग, केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण, राष्ट्रीय जल विद्युत ऊर्जा निगम और विदेश मंत्रालय से संबंधित सक्सेना के सलाहकार शामिल होंगे। पाकिस्तानी पक्ष का नेतृत्व वहां के सिंधु जल आयुक्त सैयद मोहम्मद मेहर अली शाह करेंगे। भारतीय प्रतिनिधिमंडल 28 फरवरी को अटारी बॉर्डर से पाकिस्तान के लिए रवाना होगा और 4 मार्च को लौटेगा। अधिकारियों ने बताया कि दोनों आयुक्तों के बीच बैठक के एजेंडे को अंतिम रूप दिया जाएगा। ये समझौता पाकिस्तान को पश्चिमी नदियों पर भारतीय जलविद्युत परियोजनाओं के डिजाइन पर आपत्ति जताने का अधिकार भी देता है। पाकिस्तान के उत्तरी वजीरिस्तान में सुरक्षा बलों द्वारा चलाए गए एक खुफिया आधारित ऑपरेशन में बड़ी सफलता मिली है। उत्तर पश्चिमी खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में हुई झड़प में सुरक्षा बलों ने पांच आतंकवादियों को मार गिराया है। साथ ही आतंकवादियों के पास से भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद भी बरामद किया गया है। गोलाबारी में सेना का एक जवान शहीद हो गया है। बताया गया है कि मारे गए आतंकवादी सुरक्षा बलों के खिलाफ आतंकी गतिविधियों, टारगेट किलिंग और फिरौती के लिए अपहरण में शामिल थे। पाकिस्तान अक्सर दावा करता है कि वह अपनी जमीन पर आतंकवादी समूह के नेटवर्क को खत्म करने का प्रयास करता है, लेकिन इससे विपरीत कई आतंकवादी घटनाओं और हमलों का आए दिन पता चलता है, जिसका खुद पाकिस्तान शिकार हो जाता है।
बीते रविवार को पेशावर शहर में एक थाने पर हथगोले से हुए हमले में 30 पुलिसकर्मी घायल हो गए थे। वहीं 25 जनवरी को केच बलूचिस्तान में एक हमले में पाकिस्तान के 10 से अधिक सैन्य कर्मी मारे गए थे। ठीक एक हफ्ते बाद 2 फरवरी को उसी प्रांत के नौशकी और पंजगुर जिलों में एक अधिकारी सहित सात सैन्य कर्मियों की हत्या कर दी गई थी। पाकिस्तान की सेना खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में विशेष ऑपरेशन चला रही है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।